हाई एबिरिवन आप सभी से सबसे पहले मैं माफी माना चाहिए कि मैं पहली बार यूट्यूब पे लाइव आया था बहुत मज़ा है यूट्यूब पे लाइव आने में और आपसे अपना जो मेरा जो टॉपिक है वो सेयर करने में दो टॉपिक पे मैंने बात किया था उसमे कि क्यूं सभी लोगों को invest करना चाहिए equity में और दूसरा topic जो था कि दिवाली का मेरा best pick क्या होने वाला है तो वो video जो है वो live जो session रहा वो मेरे तरफ से तो बहुत ही अच्छा रहा लेकिन technical issue के कारण वो video सही से नहीं हो पाया और audio quality तो सही है बेस्ट जो मेरे दिवाली picks है क्योंकि वो videos में ही मैं बताया था लेकिन हो सकता है कि वो जो video है लोग नहीं देखेंगे क्योंकि उसमें कुछ issue है video को लेके audio quality तो सही है लेकिन video quality सही नहीं है तो इस video में short video होने वाला है सिर्फ दिवाले picks आपको बताने वाला हूँ इससे पहले बता देना चाहता हूँ कि पिछले साल जो मूरर trading के दिन मैंने आपको बताया था कि मेरे best जो shares है वो किस में मैं invest करने वाला हूँ मूरर trading के दिन वो हिंदुस्तान यूनिलिवर था और वो अभी से पिछले मुझरट ट्रेडिंग, यानि पिछले दिवाली से इस दिवाली तक का अगर उसका रिटर्न देखेंगे, तो 10% के उपर का रिटर्न है, जो अच्छा रिटर्न है, ऐसे कंपनी में जो हिंदुस्तान इंडुर है, उसमें अच्छा रिटर्न है, मेरे लिए तो वो एक अच्छा रिटर्न है, लेकिन आपके लिए वो रिटर्न कितना अच्छा है या नहीं, वो सायद आप कमेंट करके बताईएगा, लेकिन मेरे लिए मुझे एक्सपेक्टेड यही है कि 10-15-20% का रिटर्न बन जाता है, अच्छे कंपनियों में, तो वो मेरे ट्रेड हो रहा है, मार्केट में, वो बहुत अट्रैक्टिव एलुएशन पर है, अपने सेग्मेंट का, अपने सेक्टर का मार्केट लीडर है, गोल्ड फाइनेंस करने में, यह मार्केट लीडर है, गोल्ड लोन देने में, तो अच्छा कंपनी है, अभी समय हो सकता है कि पिछले कुछ quarters है, तो result उतने अच्छे नहीं आया है compared to उसके पहले के quarters है, तो अभी हो सकता है कि near term में 6 माईना एक साल के अंदर ये down perform कर सकता है, या consolidate कर सकता है, लेकिन अच्छे valuation पे है, तो मैं इसको add करने वाला हूँ, कैसे add करना है, आपको अगर कैसे invest करना है, वो इस सकता है कि आने वाले एक साल में वो underperform करें, लेकिन TCS और Infosys जिस लेवल पे है, उस लेवल पे मुझे बहुत ही attractive लगता है, TCS ने अभी अपना buyback बेनाउंस किया था, 4500 के, 4500 के आसपास, यानि company ने 4500 के share, खुद के company के share खरीदे हैं, तो अभी जो है 3100 के आसपास चल र अगर ये अगर आपको जो company को लग रहा है कि जो fair price होना चाहिए, 4500 का, अगर वो return आपको 2 साल में मिलता है, तो अभी से 300 के 3100 के level से around 50% का वो return होगा, तो 2 अगर साल में भी आपको ये return मिलता है, तो ये बहुत ही अच्छा return होगा, तो TCS और Infosys को लेके मैं bullish हूँ, IT sector को लेके bullish हूँ, लेकिन आगें आपको एक ही बार में bulk में buying नहीं करना है, क्योंकि हो सकता है कि अभी down perform करें, under perform करें, फिर भी अगर इसके result देखेंगे, TCS के Infosys के तो बहुत ही अच्छे result आ है, लेकिन क्योंकि पहले से valuation बहुत ज़्यादा high हो गया था, इसी कारण जो PE है वो कहीं न कहीं अभी जाके time correction इसमें होने वाला है, तो time correction से IT sector हो सकता है कि time correction में चला जाए, और एक साल दक हो सकता है कोई भी return ना मिरे, लेकिन दो साल, तीन साल में आपको एक बहुत ज़्या return देखने के लिए मिलेगा, तो TCS Infosys को लेके मैं bullish हूँ, IT sector को लेके मैं bullish तीसरा जो मेरा sector होने वाला है वो है banking sector, banking sector को लेकिन में बहुत ज़्यादा bullish हूँ, पहरे से कुछ मेरे portfolio में banks भी है, ICIC bank जो बहुत नीचे के भाव से है और बहुत अच्छा perform कर रहा है मेरे portfolio में, again ICIC bank हो गया, Axis bank हो गया, HDFC, Kotak bank ये private sector की bank है, और दो bank है, जो PSU bank है, SBI औ और camera bank, इसको लेकिन में bullish हो 6 bank है, तो आप अपने ही साब से देख लिजे कि आपको कौन सा bank suit करता है, आपको कौन सा bank का business model अच्छा लगता है, आप किस bank में comfortable or management आपको किसका judgeता है, उस ही साब से आप अपना due diligence करके ही invest करेंगे, किसी तरीके का ये आपको advice नहीं है, आपक जरूर कीजिए, अगर किसी advisor से advice लेते हैं, तो उनसे जरूर consult कीजिए, तो ये मेरे 3 pick है, दो, एक company मैंने बता दिया आपको, और एक IT sector बता दिया, और एक banking sector बता दिया, इसको लेकिन मैं bullish हूँ, और मैंने invest भी किया है कल, मुथो finance में मैंने positions बना है, और एक और sector है, जो small cap sector नहीं है, ये index है, small cap index, इसको लेके मैं bullish हूँ, लेकिन इस पे मैं detail में videos बनाऊँगा, आगे चलके, कौन-कौन से company मुझे अच्छा लगता है, किस में return बन सकते हैं, तो small cap में भी आप देख सकते हैं, आपको कौन सा company attractive लगता है, किस company का business आपको अच्छा लगता है, small company म होता है, तो ये भी आपको देखना परेगा, तो again ये मेरा दिवाली picks है, कोई भी अगर आपको कोई सवाल है, इस video से related, या किसी अन्य video से related, कोई भी stock market से related, mutual funds से related, तो comment करके आप पूछ सकते हैं, ये video कैसा लगा है, जरू comment करके बताईएगा, मेरे picks कैसे लगे हैं, आप comment आप से, तो वो भी मैं देखना पसंद करूँगा, तो आसा करता हूँ कि ये video आपको अच्छा लगा होगा, ये video को आपको अच्छा लगा है, इस video को like कीजिए, share कीजिए, जितना आप like करें, उससे मेरा motivation बढ़ेगा, और यहां तक आपने इस video को देख लिया है, ये video अच्छा लगा है, तो अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो सब्सक्राइब कर लिजिए, नौर्टे फिकेता आपको प्रेस कर लिजिए, यहां तक हमने इस video को देखा है, इसके लिए अपका धन्यवाद,